मेहनत जहां भी करने जा रहे हैं आपको वहां पर निरादर किया जाता है। नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले हमारे यूट्यूब चैनल को, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे। दोस्तों, इस वीडियो में लहसुन के हम उन उपायों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिन उपायों के तहत अगर आप माता लक्ष्मी जी की सही साधना करते हैं तो मान के चलिए आपके जीवन से धन की समस्या हमेशा हमेशा के, के लिए खत्म हो जाएगी। अगर आप अपने जीवन में गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट इनकी वजह से बहुत परेशान हो गए थे, धन आने के सारे रास्ते बंद हो गए थे, धन नहीं रहा है, आपकी किस्मत को ताला लग चुका है, तो मानकर चलिए लहसुन के उपाय से जो आपके बंद किस्मत के ताले को खोल सकती है। दोस्तों, लहसुन तांत्रिक गुणों में सबसे उत्तम मानी जाती है। आयुर्वेदिक भाषा में देखा जाए तो लहसुन अपने दम पर कई तरह के रोगों को रोगों को जड़ से खत्म कर सकती है। दोस्तों, अगर आप लहसुन का सही तरीके से उपाय माता लक्ष्मी जी के सामने करते हैं तो मान के चलिए माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद मिलना तय है। सरल भाषा में समझ लीजिए दोस्तों, अगर माता लक्ष्मी जी के सामने सही तरीके की साधना की जाए तो माता लक्ष्मी जी तुरंत आशीर्वाद दे देती है। दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनिएगा, माता लक्ष्मी जी एक ऐसी भगवान है जिनके सामने हल्की सी भी साधना अगर कोई व्यक्ति कर देता है तो माता लक्ष्मी जी तुरंत उस व्यक्ति पर प्रसन्न हो जाती है। और सही साधना अगर आपने सिद्ध कर दी तो माता लक्ष्मी जी के सामने तो दोस्तों मान के चलिए आपके जीवन से कष्ट हमेशा हमेशा के लिए चला जाएगा। तो अगर आप लहसुन से माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपके जीवन में कभी धन की कमी ना हो तो इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखे। दोस्तों, जैसा मैं आपको बता ही दिया, लहसुन में इतनी क्षमता होती है, माता लक्ष्मी जी को आपके घर पर आमंत्रित कर सकती है। इसी प्रकार से देखा गया है कि सुख, समृद्धि, स्नेह, प्यार, धन, दौलत की प्राप्ति करने के लिए तांत्रिक लोग जो होते हैं वो लहसुन का ही उपाय करते हैं। मतलब आपको बता दें, अगर आपके जीवन में परेशानी है, कष्ट है, आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, परंतु आपको उसका फल नहीं मिल रहा है, आप घर पर आते हैं, रोज लड़ाई झगड़ा लगता है, मान लीजिए आप मेहनत जहां भी करने जा रहे हैं आपको वहां पर निरादर किया जाता है, आपकी इज्जत नहीं की जाती, तो मान लीजिए दोस्तों आपके ग्रह आपके साथ नहीं है, आपके सितारों ने आपका साथ छोड़ दिया है, लेकिन अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपको जो उपाय इस वीडियो में बताए जाएंगे वह ऐसे उपाय है जिसमें आपका एक रुपया का खर्चा नहीं है, परंतु इन उपायों को करने के बाद मान के चलें माता लक्ष्मी जी आपको आशीर्वाद देंगे। दोस्तों, बड़े बड़े वैज्ञानिकों हो चाहे बड़े बड़े जोशी हो, हर किसी ने यही बताया है कि लहसुन एक ऐसी औषधि है जो लोगों की जीवन से कई तरीके की समस्याओं को जड़ से खत्म कर सकती है।
दोस्तों, जो जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं वह कोई टोटका नहीं है, बल्कि एक उपाय, एक ऐसा उपाय है जो आपके जीवन से गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट हमेशा के लिए खत्म कर देगा। दूसरी तरफ देखा जाए, यहां आपको माता लक्ष्मी जी का भी आशीर्वाद दिलाएगा। जैसा हमने आपको बता दिया कि माता लक्ष्मी जी ऐसी माता है जो किसी भी व्यक्ति के दुखों को नहीं देख पाती। मतलब अगर आपने सही तरीके की साधना माता लक्ष्मी जी के सामने कर दी तो मान के चलिए आपके जीवन से हमेशा हमेशा के लिए परेशानी, कष्ट चला जाएगा। धन दौलत की वर्षा खुद माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर करेंगे। आप भी चाहते माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिले तो सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय मां लक्ष्मी। दोस्तों, बहुत ध्यान दीजिएगा को उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, ये लगातार आपको चार शुक्रवार करना होगा। चार शुक्रवार इन उपायों को करने के बाद आपके जीवन में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, आपके जीवन में कभी भी आपको परेशानी नहीं देखनी पड़ेगी और धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। दोस्तों, आपको पता ना हो, रसोई में रखी जितनी भी चीजें होती हैं वह बहुत ज्यादा कीमती और महत्वपूर्ण होती है। इनके अंदर इतनी क्षमताएं होती होती है कि वो अलग-अलग तरीके के देवी देवताओं को प्रसन्न कर सकती है कि बस साधना सही तरीके से करना चाहिए। जैसे काली मिर्च होती है, भगवान भोलेनाथ जी को अर्पित की जाती है, इसी प्रकार की जाती है। हल्दी भगवान विष्णु जी को अर्पित की जाती है। दूसरी तरह देखा जाए, सरसों का तेल भगवान शनिदेव जी के इस्तेमाल किया जाता है और लहसुन का उपयोग माता लक्ष्मी जी की साधना के लिए किया जाता है। दोस्तों, एक बात समझ लीजिएगा, कभी भी आप किसी पंडित को पकड़ते हैं, एस्ट्रोलॉजर को पकड़ते हैं, किसी भी ब्राह्मण को पकड़ते हैं और उससे अपनी पूजा करवाते हैं, मतलब अपने अच्छे के लिए उस व्यक्ति से या उस तांत्रिक से जिससे भी आप पूजा करवा रहे हैं, ऐसी पूजा का लाभ मिलने में आपको समय लगता है। परंतु खुद के द्वारा की गई साधना, खुद के द्वारा की गई पूजा हमें तुरंत लाभ दिलवाती है। बस आपको सिद्धि को सिद्ध करना होता है। और जो आज क्रिया आपको हम बताने जा रहे हैं, यह एक ऐसी साधना है जिसमें अगर आप सिद्ध कर देते हैं माता लक्ष्मी जी को कि आप सच्चे मन से माता लक्ष्मी जी को पुकार रहे हैं, माता लक्ष्मी जी को निमंत्रण दे रहे हैं, तो मान के चलिए माता लक्ष्मी जी जरूर आपके घर पर वास करने आएंगे। बस आपको करना यह है दोस्तों, बहुत ध्यान से इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक देखना है। लहसुन का हम आपको वो उपाय बता देंगे जिस उपाय को लगातार चार शुक्रवार अगर आप कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद मिलना तय है। इसलिए अभी तक आपने वीडियो नहीं लगती है, पहले तो आप वीडियो लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में लिख दें जय मां लक्ष्मी। देखिए दोस्तों, सबसे पहला उपाय जो करना है वह यह करना है। यह उपाय शाम के वक्त किया जाता है। शाम के वक्त सात बजे के बाद, सूर्यास्त के बाद आपको अपने घर पर माता लक्ष्मी जी की जो भी कला चित्र उसके सामने बैठना है, एक घी का दीपक जलाना है। बहुत ध्यान रखिएगा भी, का ही दीपक होना चाहिए। दीपक जलाकर के एक लाल कपड़ा लेना है, उसमें एक लहसुन रखना है, लहसुन पकड़ना है, माता लक्ष्मी जी के चरणों में छोड़ना है। उस लहसुन को उसको इस लाल कपड़े में रख करके इसको मौली धागे से बांध देना है। अब आपको इस बीज मंत्र का जाप करना है जो हम आपको बता रहे हैं। ओम श्री श्री एक नमः फिर से रिपीट कर रहे हैं, ओम श्री श्री एक नमः। यह बीज मंत्र आपको पूरे चार शुक्रवार तक अपनाना और हर शुक्रवार को एक हजार एक बार बोलना है। अब ये जो लहसुन को अपने लाल कपड़े में मौली धागे से बांध लिया है, जिसको अपनी तिजोरी में रख देना है। तिजोरी मतलब अलमारी हो या कोई भी बक्सा हो, जहां पर पैसा रुपया आप रखते हैं, बस वहां पर आप रख दीजिए। इससे होगा आपके घर पर जो धन आएगा वो टिकेगा। धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। आपके ऊपर कोई बाधा लगी हुई थी, बंधन लगा हुआ था, जिसके लिए पैसा रुपया आना बंद हो गया था, अब ऐसा कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। आपको क्या करना है, पहले शुक्रवार को यह क्रिया करने का, दूसरे शुक्रवार को भी आपको ऐसे ही एक लहसुन लेकर आना है, लाल कपड़े में मौली धागे से बांधा है और उसको उसी बक्से में रख देना है जो पहले वाले लहसुन अपने बांधा था। इसको ले जाकर किसी भी नदी में प्रवाहित कर देना है। चार शुक्रवार लगातार आपको यह करने के बाद चार लगातार शुक्रवार को आपको नदी में प्रवाहित करना है। ध्यान रखिएगा, नदी में प्रवाहित आप शनिवार को करेंगे, मतलब शुक्रवार को यह क्रिया करने के बाद नदी में जो लहसुन आपको बहाना है यह शुक्रवार को बहाना है। यह प्रक्रिया अगर आप लगातार चार शुक्रवार कर लेते हैं, चार शनिवार को लहसुन को नदी में प्रवाहित कर देते हैं, मान के चलिए जो भी समस्या आपके जीवन में आ रही थी, धन से जुड़ी हुई, वह सारी खत्म हो जाएंगी। माता लक्ष्मी जी का जरूर आपको आशीर्वाद मिलेगा। आप अपने जीवन में उन ऊंचाइयों को छू लेंगे जिसकी आपने कल्पना नहीं की थी। समाज में आपको एक अलग इज्जत मिलेगी, एक अलग आदर सत्कार मिलेगा। इसलिए दोस्तों, इस तरीके की हिंदू पुराणों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और Sastra Sanatan Gyan के इस वीडियो को शेयर जरूर करें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।